स्वाल भूश्रोड श्रॉड अधिव लुग वाफ लुग कैज दे से होंगे। चला है एक उट्रम 1215 अपका सवाल था क्विन जीज का इस अच्छा सवाल आश्टाई के अपना पूछा नहीं है सब बहुत यह अच्छा सवाल था इसको देखते हैं इसकी requirement मिले पास थी कि prepare a cash budget of QJ for the quarter ending 31 December 1215 मैंने इसका cash budget खाली बनाना था एक आपके time period का दोसर चले इसको हम solve करते हैं देखते हैं इसके इंदर है क्या सवाल में कह रहा है कि क्विंज use deals in imitated ornaments and operators business online through a web portal online business है orders are received through the website and dispatched through a courier मेरे पास मेटा order directly खुद receive होता है website पर मैं dispatched कराता हम courier के through असरे कह रहा है mode of payment available to customer is as follows सब आपास दो mode of payments यह है मैं कुस्टमर को पास इस तरह पे कर लो एक तो सर यह है कि जब मेरा order deliver होता है customer को तो सर 60% of the sales ऐसी है कि जो delivery को है courier के साथ जाता है सर वो cash वहाँ पे receive कर लेता है और सर 40% ऐसे customer पास sales है कि मेरे पास यह advance payment credit card के थूर मुझे payment मिल जाती है पर सर कह रहा है cash collected by the courier is settled after every seven days the first October को मैंने एक sale करी और जाकर dispatch हो गया वो तो सर डिस्पैश होने के वाज सर पैसा support करने उसी दिन मिल जाता है तो साथ October तक साथ दिन की अबाद जाके मेरे पास यह पैसा मेरे हाथ में आ जाएगा कुरियर कंपणी चार्जेदा रुपीज 300 पर ओर्डर विचा डिड़क्टेड ओन अ मधली बेसिस फॉंद फॉर्स पेइमेंट ड्यू इंद सब्सक्वेंट मत वाला मेंटा कुरियर वाला हमें कोई बिल बिल भेशता है मगर वो क्या करता है पैसे हमसे मांगता नहीं पेइमेंट कर देता है जो महाई इस फॉर्स पेमेंट ड्यू इंद सब्सक्वेंट मत दूसरा में धिक रहा है जो सब्सक्राइब पैसा में पास साथ दिन के बाद आता है मतलब जब credit card swipe होता है तो bank साथ दिन के बाद जाके मेरे account के इंदर वो पैसे transfer करती है फिर क्या कहरा कुझे साथ कहरा है कि high value items which represents 25% of the sales through credit cards credit cards के दुरू मेरी कितने होती है 40% होती है 40% में जो 25% है वो मेरा high value item है are dispatched after 15 days of received of payment payment मतलब बेटा इसके अंदर मैं advance payment लेता हूँ 15 दिन पहले जैसे ही order book होता है वहाँ पे payment होती है उसके 15 दिन के बाद जाके मैं dispatch करता हूँ वापिस पढ़ो high value items which represents 25% of the sales credit cards are dispatched after 50 days of received of payment पहले मैं पेमेंट received होगी उसके पंदरा दिन के बाद जाके मैं उनको माल बेजूंगा और सब्सक्राइब मैं यह पेमेंट हो भी जाते है तुरू credit cards सब मेरे पास तो वही साथ दिन के बाद आएगी तूंकि सर बैंक मेरे पास कब करता है साथ दिन के बाद लेट सबोसर अगर मेरे पास एक पंदरा तारिक पहली तारिक की अगर वह है फॉर्स अक्टूबर को एक और आया इसका यह मतलब है मैं कहला सब्सक्राइब इसको डिस्पैच करवा देता हूं और डिलेवर हो जाता है मगर पैसा मुझे साथ दन के बाद मिलता है यह यहां पर एक किक्टी जो आपने लेनी थी पर सफ आगे मुझे क्या करा कहला सब्सक्राइब कर दो कॉस्ट प्लस 30 परशंट मदला बेटा यह आपके अंदर जो है दिवाइड बाइब वन पॉंट थी करेंगे तो कॉस्ट औ सेल्स और जो नंबर सेटेमर में 400 और मिलें ऑक्टूबर में 450 नवेंबर में 470 डिसरबर में 490 और जन्वरी में 520 और असरं की सेल्स प्राइब मुझे दीवी है अगर सर्फ मुझे जो नीचे है वो क्वाटर का बजट बनाना है मता सर्मेरा इस से तालुक होगा कैज बजट है तो आगे पीछे से भी मेरा तालुक हो सकता है क्यों हो सकता है सर क्यूंकि कोई साथ दिन वाली कानी पड़ी यहां पर कुछ होगा कुछ और इसके हैं सर वो नेक्स सब्सीक्वेंट मन्थ में पेइमेंट होंगे सर मैं इसको सॉल्फ करूंगा तर उसको हम आ आगे बनियों को फोन किया वह बोला इतने मेरे लिए और बुक कर दो पर क्या रहें स्टॉक लेवल अफ अधर गूड्स इस मेंटेश पर्च्टिट अफ पर्चिस पर्चिस प्चिस पर्चिस पर्चैस अर्प्ने पास तॉक रखता हूं परिक एन फुर्टी पर्चिस यह वाली चीजहों का सर में स्टॉक रखता हूं 25 परशंट का ताकि परचेज आजा हो सफ जब परचेज में रूपीस दो तीन 3.2 मिलियन सर्य क्यों दिया होगा क्योंकि दॉसका कोई 60% पेमिंट में उसकी पेमिंट कियोगी तो तो चेरा है सेलिंग एडमिश्रेटिव एक्स्पैसिस एक्स्पैसे आप 50 3 million per annum and include depreciation of tangible and amortization of indangible amounting to 8 million or 2 million वेटा ये नॉन क्याश एटम होता है आपका जो डेप्रिसेशन होता है तो सर अफेक्टि नी देखा है तो 50 में से मैं 8 और 2 million minus करूं तो सर कोई 40 million का cash flow मेरा annually है सर ये annually है लिखा हो है पर annum ठीके तो 40 million का मेरा कोई वो होता है तो साल में 4 quarter होता है कि 10 million की एक payment ये वाली होगी है आपकी selling and admin की पर्चेसे sales अकर evenly throughout the quarter माला बटा कोई weekend वाली कानी नहीं कुछ नहीं से कभाई evenly हो रहा है Saturday-Sunday को पुछ नहीं हो रही है छुटियों में पुछ नहीं हो रही है हर दिन होई है कोई holiday कानी नहीं है चले पढ़ लिया अपिस को stop करके एक रफ खुद वापिस पढ़ लो फिमाइस को solve करता हूं अब आपने पढ़ लियो होगा चले बेटा आप सो solve करता है मुझे बाब बता हो जो सेल्स है मेरे पास सेल्स के कितने टुकुणे मेरे पास सब्सके सर मेरे पास जो है एक तो सर मेरे पास सेल्स है सिक्स्टी परसेंट की सब्सक्राइब क्या है सर यह होती है कैश ऑन डिलिवरी कैश ऑन डिलिवरी सर मेरा राइटर जाता है कूरियर व होता है सर यह में पार रिसीव दोती है आफ्टर सेवें डेज बाला बेटा पूरियर वाला पैसा अपनी जेब में कंपनी रखती है और साथ दिन के बाद आके मुझे दे जाती है और सब्सक्राइब देता है बाकि सर एक मेरे पास आ रहा है 40% की थ्रू क्रेडिट कार्ड्स 40% की है मेरे पास क्रेडिट कार्ड्स सरी जो 40% का क्रेडिट कार्ड्स है ना सर इसमें से एक 75% का दूचा है और एक 25% सरी जो 25% है ना सरी जो 75% सर उसका भी सेम ही है सर ये भी क्या है मुझे बैंक के थ्रू आती है क्यार्ट कार्ड्स बैंक मुझे करता है वो भी आफ्टर 7 देस कर रहा होता है मगर सरी जो 25% है ना सर जो आपका ये 30% अफेक्टिवली बन जाता है सर फॉर्टी परसंट था मैं अगर 75% तो 30% बनता है और सर फॉर्टी परसंट हो जो था कोई 10% बनता है सरी ये जो में 25% है ये कोई हाई वेल्यू आइटम्स रेप्रेजेंट करते हैं साथ दिन के बाद जाके मेरे अकांट में पढ़ी रहती है यह मतलब आट दिन तक अफेक्टिवली मेरे पास ये पैसा पढ़ा होता है और फिर जाके मैं इसको आज़े में डिजबेच कर देता हूं तो सर अब मैं क्या करूं सर ये कैसे बनाते हैं मैं इसका देखता हूं सबसे ब्रसे मैं रेसीवस निकालता हूं इसकी बिजसीवस्ता आपकी और सारी रेसीवस हैं ना मेरे पास किस्से होगा सर एक तो सर मैं कर लेता हूं कुरियर एंड क्रेड़ कार्ट अधर देन हाई वेल्यू आइटम अधर देन तो बड़ा उसके रहा चक्कर अलाग है अधर देन हाई यह पत्दस पर्षण को मैं हटा दूँगा अभी फिलाल मैं अभी फोकस करना हूं सब्सक्राइब और दोनों पर सर देखो भी बैंक बाला साथ दिन यह बाद मुझे आकांड में करेट करता है यह भी सर मनूस मुझे साथ दिन के बार आके पैसे देता है तो सर अब इसको क्या करें सर मेरे पास अब आप यहां पर देखो सेप्टेंबर की सर मुझे एक सेल्स दी विए को फो पॉइंट सिक्स मिलियन की सर यह 4.6 मिलियन और सर कह रहा है कि परचेज दिन की लास सेल है क्या मुझे कुरियर कंपाई यह दे दियोगी सर जो 24 तारिक को मैंने सेल की 24 से लेके 30 तारिक तक सर जो साथ दिन मनते हैं सेल के जो साथ दिन आ है इसका पैसा मुझे आके मिलेगा पहली तारिक को फिर्स तारिक को मुझे नेक्स मंद की कि यह पैसा मिलेगा तुक्र शाथ दिन के बाद आगे हैं मतलब अफेक्टिवली इस 4.6 मिलियन की सेल्स में जो साथ दिन का पैसा है वो मेरा रुखावाई जो मुझे एक्टूबर में तर्फ मैं कॉटर का बना रहा हूं यह आप यार रखेगा 1 ऑक्टूबर टू 31 डिसमबर कैश फ्लो यह मैं समय तर्फ फ्लो भी बना रहा हूं ठीक है दोसर सेप्टेमबर लास्ट 7 डेज रिसीवड इन ऑक्टूबर तो अक्टूबर में आके मिलेगा तो सर्फ मेरे पास है सर्फ 4.6 कि उसे 4.6 डेज टोटल सेथी सर्फ में मैं क्या लूँगा सर्फ 90 पर्षंट 10 परषंट मैं हाई वेल्यू वाला मैं डिटक कर दिया जर लिख दिया मैंने अधर दें हाई वेल्यू आइटम तो सर्फ 90 परषंट इसका ऐफेक्टिवली साथ दिन का पैसा 30 दिन होता है 9,66,000 रुपे यह मेरा कोई September का पैसा था जो मुझे October में आके मिला बाकी क्या है सर, सर October वाली जो पूरी sales की होगी सर वो 7 November तक मुझे मिल गई होगी और सर November वाली की होगी सर वो 7 December तक मुझे मिल गई होगी बलब सर October and November sales fully received in quarter इसी quarter में मुझे मिल जाएंगी न तो हमें cash flow बना रहा हूँ यह आद रखना sales के वो मझा है cash flow पे cash मेरा को कम मिल रहा है तो सर मेरे पास 5 million का है सर October का और सर 4.2 million है November का और 4.2 million है मिली है November का इसका सर 90% क्योंकि सर में high value अटा भी देख रहा हूँ उसे में पास आज रहा है आसा दिन बाद जागे मुझे पैसा मिलता है तो सर यह December की जो sales है इसके नसर लास की जो साथ दिन है वो मुझे नहीं मिलेगी तो effectively मुझे आपका सिर्थ 23 दिन का पैसा मिलेगा तो सर यह मेरे पास क्या था आपका 5.8 million है दबल अशारिय दो तीन जीन तो सर मेरी जो receipts हुई from courier ने credit card साथ दिन वाली है सर वो होंगी कोई 13 248 000 सर यह मेरा मुझे receipt होना चाहिए था सर यह भी receipt हुआ नहीं है मुझे उसका courier company से एक हरकत भी करती थी कहां पे यहां पे क्या करती थी cash collected by the courier यह हां यह the courier company charges यह वाला जो था ना courier company charges रूपी 300 पॉड़र विच डिड़क्टेट होना monthly basis from the first payment due in subsequent month सर यह भी मैं deduct करूंगा पहले सर मैं तरहां देख लूँ मेरी sales cash sales जो मुझे deliver जो मिलनी चाहिए थी वो कितनी थी अब सर एक मेरे पास आयाता हूं उस वाली पर आपकी कौन सी अब आयाता हूं सर आपकी high value items और सर एक चीज मुझे दरहा पहले समझें तरह चल किया रहा है सर चल कर कुछ इस तरीके से रहा है सर मैं इसको दरहा सर नीचे लेके जाता हूं ताकि मैं नीचे वर्किंग करूंगा तक मैं वर्किंग आपको समझाने के लिए ऊपर से वह cash flow बना रहा हूं सर यह हो क्या रहा है सर एक आता है में पास order order के पास सर एक dispatch date बनती है मेरी जो after 15 days होती है dispatch date और सर एक मेरे पास कानी आती है received received in bank credit card से पे करते हैं न 5-7 दिन के बार आती है सर आप 15 दिन के बार इसको करता हूं आप 15 दिन आप count करें तो सर यह आता है कोई 1st October को सर मैंने dispatch किया होगा तो सर अगर dispatch मैंने 1st October को किया और सर मेरे पास 17 में अगर सर मैं 7 दिन add करूं तो सर मेरे पास आता है कोई 23 days including 17 वाला दिन एक दो तीन चार पांच छे और सर 23 वां सर 23 दिन बैंक ने क्या करा पैसा उठा के मेरे अकाउन में डाल दिया और सर मैंने क्या करा है 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 और पहली सर ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, यारा, बारा, तेरा, चौदा, फिफ्टीन दे सर फिफ्टीन दे पे मैं जाके इसका कोई order dispatch करना हूँ तो सर ये 17 September वाला जो सर 1st October सर सेल्स तो सर 1st October के period में record होगी न मगर सर इसका पैसा मुझे 23 September को मिल चुका है तो सर मुझे देखना है effectively ऐसा कितना amount of पैसा है से कितने दिनों का पैसा इविन ली जो सेल्स तो बले अक्टूबर में record हो रही है मगर पैसा मुझे सप्टेंबर में मिल चुका है उसका पैसा कुछ बना लेता हूं उसका क्या करता हूं 18 19 20 21 22 23 24 25 26 अब या तक बनाता हूं सर यह सप्टेंबर है 18 तारिक वाला सर्थ मैंने 2 October को dispatch किया होगा यह तीन को यह चार यह पांच यह छे यह सार यह आठ यह नौ और यह दस अक्टूबर तो सर्था अठारा तारिक वाला मुझे पैसा किसे मेरे अकॉंड में गिरा होगा सर्था चौबेस सटेंबर को उसने क्या होगा 26 27 28 29 30 सर यहां मुझे रुक जाने यह वन टू सर यह जो है ना मतलब बेटा इसका यह मतला हुआ कि सर जो आठ अक्टूबर तक जो सर मेरी जो हाई वेल्यू आइटम की जो सेल्स है जो पूरे महिने की सेल्स का 10 परशंट रिप्रेजेंट करता है सर भले वो सेल्स मैंने रि सर इसका पैसा आपको कब मिल चुकाल सर सिप्टेंबर की तारीक में मिल चुका था इन आर दिन का पैसा जो आपके डिस्पैच हो रहे है 9-10 के बाद 9 October 10 October सा इसका पैसा आपको कब आपको रिसीव होगा फर्स तारिक को सर भले आपको ये 29 तारिक को कस्टमर ने बैंक के अंदर पैसा डलवा दिया हो लेकिन आपके अकाउंट में बैंक दे रहा है फर्स तारिक को साथ दिन के बाद साथ में दिन जाके वो आपको ये पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट कर रहा है तो आट दिन का पैसा ऐसा है हाई विल्य आइटम में जो मुझे अकाउंट फॉर नहीं करना पड़ेगा चले सर इसको रहा देखते हैं तो मैं करूं किस तरीके से उसको हम इस तरीके से करते हैं कि सर आपका 9 October से लेके 30 10 October जो सर अजुमिंग मैं करता हूं 30 डिस सही है तो सर मेरे पास यह कितने इन होता सर यह कोई होता है 20 दिन सर आट दिन मेरे होंगे नहीं सर तीसमें से वीगर सर मैं 8 दिन माइस करता है आजाता है 22 दिन तो सर यह पांश मिलियन का जो मेरे पास टोटल से अक्टूबर की उस उसका 10% है विल्यू का और वाइस दिन का ऐसा पैसा है जो मुझे मिना ओगा विह कितना आजाता है और आजाता है आपके पास 3666667 अब आपके पास कह रहा है तक नवेंबर और डिसेंबर नवेंबर और डिसेंबर अपने जितने भी सेल्डर और रिकॉर्ड कियोंगो इतने भी डिस्पैज किये हैं आपने सर वह आपको 15 December तक जो आपको मिला होगा ना और वह आपने dispatch कर दिया ओगा December उसकी sales भी रिकॉर्ड कर दियोगी तो कि 15-16 December वाला effectively जाके 17 December जाके उसको 30 December जाके मिलना होगा तो सर यह तो सब मैं मुझे कोई मुश्किल नहीं है तो सब 4.2 प्लस 5.8 मिलियन इस प्लस 5.8 मिलियन मुल्टिप्लाइब यह आपका 4.2 और 5.8 का है यह रहा सर इन दोनों का जो है सर जैनवरी की क्या कहानी सर जैनवरी में जो सच 6.000.000 की सेल्स कर रहा हूं इसका 10% पैसा याद रखना आट दिन वाली कहानी आपको पता है नहीं यहाप आट दिन वाली कहानी सर यह वही पर भी यही वाली चीज होगी सर यह जो आठ जैनवरी तक सर सपोस कर लो मैं इसको लिख देता हूं जैनवरी क्या लिख देता हूं वेटा जैनवरी यह सर जैनवरी है और सर यह समले यहापे डिसेंबर भी है यहापे सर जैनवरी भी है सर यह आपका जो पैसा है आपको आपको कि उसर फर्स जैन्वरी इस्पैज जा रही होगी तो अफेक्टिव ली तैस दिसम्मर को पैसा मिल चुका होगा सेल्स जैनुवरी सेल्स रिसीव्ड इन दिसेंबर कितना ऐसा छे मिलियन की सेल्स है सर इसका सर दस परसेंट है और सर इवनली होता है तो सर आंट डिवाइड़ बाइट थर्टी कर दू मैं तो सर यह आपके पास आ जाता है कोई एक लाख सांट अगा तो सर मेरे पास जो आप की जो हाई वेल्य आइटम से रिसीव्ड है सर वो आ गई कोई 15266667 तो सर आपका टोटल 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 रिसीव्ड यह हो गई नहीं सर इसके लिए साम मुझा कुछ माइनस करना है क्या माइनस करना है मेरा बच्चो सर यह पैसा जो मेरा जेनरेट होता है ना यह 1046 passa' कोईयर जो अचे educate कर केदेता जासर बैक वाद ृब्च आइंससर इसके इन दो विंगी उनस और एक 40 यह 3050 कृर्यर वालेWAले कंपनी के through मैंने भेजा है ना वो क्या करता है समर मुझे पैसे डिड़क कर के मेरे और बेज़ता है तो स्री हम किस तरह से देखें से देखने पढ़ा कि क्या देखने पढ़ेंगे पाष्चा पढ़ें के लिए में आफ और पाष्च प्रत्रा ओड़त्र शुझे अधर आब देट इसे वह देटक्ट करके देगा कुरियर वाली जो कमपणी है सर एक बात बतना है उसके लगा क्या है सर वो कहता है सर अपने सब्सक्राइब मत में होता है ना यह आपका क्या था जो 400 आपने सेप्टेमर में सर जो ओर्डर डिस्पैच के होंगे सर उसका ऑक्टूबर की जो सर फर्स पेमिंट होगी सर उसमें पैसा काटा होगा सर चार सो पचाज जो सर आपने ऑक्टूबर के होए होंगे सर उसका नवेंबर की जो पहली पेमिंट होगी उसमें काट दिया होगा और सर नवेंबर वाली जो उसमें आपके जो ऑर्डर डिस् जो मैंने करने हैं तो सर नमबर आफ ओदर्स पहले निकालूं नमबर आफ ओडर्स सेप्टेंबर तू नमेंबर तो तो वह कितना है आपके पास चर वह आ रहा है आपके पास 400 प्लस 450 प्लस 470 सर यह मेरे पास आ गया गया कोई आपका 1320 मईन सर एक छोटी सी बात बताए मुझे स सार वो बात ये बताए मुझे कि इस में जो जो नॉबर बंर कर देम से सेल आडरे रिंसी वहा है सर ये 470 का 470 वी 570 नॉबर में अधिश्व हुआ रही सर ये 470 पर नंवेंबर में डिस पेंच नहीं हुआ सर इसके अंदर मेरे पास high value item का एक है 10% जो होता है जो सर है 47 orders सर 47 orders कितने है सर high value के पूर सर नवेंबर के पूरे महिने में मैंने 47 high value orders आपके received हुए तो सर जो 1st नवेंबर को receive हुआ होगा 1st sorry हाँ सर 1st नवेंबर को receive हुआ होगा मैं 16 नवेंबर को dispatch कर दिया होगा तो सर नवेंबर में उसकी फेमिट वो में दो लाएगेगा इस तरह करते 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 बटर जो 15 नवेंबर वाला है वो मेरा जाके 29 नवेंबर को हो चुका होगा उसा 16 नवेंबर वाला 30 नवेंबर को सर जो 17 नवेंबर वाला है मेरा including 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 सोड़ी बटा ये 29 को वा होगा ये 28 को ये 29 को बटा ये दोनों जोन इंक्लूड़िड होते हैं 15 डेज में बटा 17 नवेंबर वाला मेरा 30 नवेंबर को जाके डिस्पैच वा होगा सरी 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ये 29 नवेंबर हो जाएगा ये 30 नवेंबर हो जाएगा बटा ये जो 17 तारिक के बाद है 17 तारिक के बाद जो आप लेके जाओगे 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30 35 तारिक वाला 30 को और ये पहली को सर एंड के जो सर पंदरा ओर्डर होंगे मेरा एंड के बटा जो मेरे पंदरा ओर्डर हैं सर वो तो सर अफेक्टिवली मेरे डिस्पैच हो रहे होंगे dispatch हो रहे होंगे December में तो सर्फ वो वाले पैसे तो सर्फ मुझे January में ही पेक करने होंगे जब despite December में हो रहा है तो पैसे भी उसके January में कटेंगे तो बटा मतलब यह हुआ कि आपका less November high value items to be delivered to be dispatched in December तो वो कैसे सब 470 orders 10% की orders होंगे उसको मैं कर दूँ 15 divided by 30 तो सर्फ यह आपके पास आगया 23.5 तो सर्फ आपके पास effectively number of orders आगा है तो सर्फ वो आगा है 1296.5 जब कि इस quarter में dispatch होंगे उसके इसके साब से 300 रुपे वो काटेगा तो सर्फ आपके पैसे काटेगा जो आपके dispatch हुए में है तो सर्फ आपके पास यह आ जाता है कोई 3,88,950 तो सर्फ मैं actual में receive देख लूँ अपनी सर्फ आपके पास कितनी है सर्फ आपके पास रिसीवट हुई लिए है 14,385,717 बोलो तो सर्फ आपके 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 पास यह हुआ है received cash received सर्फ अब क्या करना है सर्फ आपके पेमेंट्स है मेरे पास पेमेंट्स हैं सर्फ पेमेंट्स के लिए सर मुझे थोड़ी working करनी पड़ेगी इंगे पेमेंट्स के लिए उन्हें कुछ अलगी काहनी बताई रही है सर कह रहा है परचेजिए जुनी ना मन्त और सर में पर यहां पर था कि हाई वेल्यू आइटम पर्चेज और स्टॉक लेवल अफ अधर गोड जैसे स्ट अधर गोड जैसे अधर फोट्टी पर्चेजिए फ्रटी पर्चेज आप पेड इन दे सेम अधर बैलेंस इस पेड इंद नेक्स मन्त और सब्सक्राइब्र का मुझी ज़्यावा थी पॉं कि यहां बना रहा हूं से वर्किंग मना रहा हूं खाली महीने कितने हैं सर एक है ऑक्टूबर एक है सर नवेंबर और एक है सर डिसेंबर सर मेरे पास कॉस्ट और सेल्स कितनी है सर वह ए सर सेइज डिवाइड़ बाए one पॉंट त्री सेल्स अपकी क्या है सर यह ली आपकी कहा है सर फ़ाइब मिलियन फोइट टू और फाइव पॉंट टू मिलियन तुसको डिवाइड़ बाए वन पॉंट त्री मैं करता जाओं तो सरे मेरे पास आता है कोई 3846 154 यह आपके बाद है 3230 779 और सरे डिसेंबर में आता है 44 16538 तो टोटल कॉस्त और से जाती है अपकी तोटल कॉस्त और से जाती है ठीक है अब मेरे पास कोई ओपनिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक परशेशं निकाल लोगा पर पेमिंट के दिनकोंगा पहले मुझे पता दो चला मुझे परचेश कितनी करनी है सर ओपनिंग स्टॉक मुझे कहता है कि सर जो हाई वेल्यू आइटम के इलावा मतलब सर इंका जो 90% होगा उसका 25% मैं मंगा के रख लेता हूं मतलब बिटा मैंने आपके सेप्टेंबर की सेप्टेंबर के अंदर मैंने क्या किया होगा बिटा कुछ मंगा के इसका रख लिया क्या होगा जो बनता है 665 885 कि बाकी क्या होगा सर में LIVE मेरी बजएटी और ओसका 90प्रे फडी फाइप अन्दर के इंदर मेरे पास बनता है है कोई साथ छपिस नौसो तेस अफेक्टिवली मेरी पर्चेश कितनी हो गई सब्सक्राइब क्लोजिंड स्टॉक यह नहीं लिखाव है नहीं देख लो यहां पर लिखाव आए प्रचेश की होगी अक्टूबर में यह सर अच्छेश इस की होंगी अक्टूबर में यह सर अमाउंट है पैसा नहीं है यह में पस होगा फिर सर मेरे पास ओपनिंग स्टॉक आपके पास आ गया यही वाला आपका ओपनिंग स्टॉक बन जाएगा नवेंबर का 726923 का और सिसका क्लोजिंग क्या होगा सर यही होगा आपका इसका 90% हाइव यह अटा के 25% मैंने मे आट सो च्याजिस मेरी पर्चेश इस जो नवेंबर मेंगी सर वाइंगी कोई 3507 692 की अब सर डिसेम्बर में क्या होगा समपा ओपनिंग आ जाएगा यह 1003846 यहां से उड़के यहां चला गया सब जैन्वरी में मेरी क्या है सब 6 मिलियन है सब 6 मिलियन का मैं निकालूं कितन सब 6 मिलियन का मुझे निकालना पड़ेगा आपका कॉस्ट ऑफ सेल्स सर वह आपकी जैन्वरी की बनती थी कोई सर 4615384 मुझे बनाना खाली हो खाली क्लोजिंग के लिए तो सर इसका भी जो सर 90% है और सक 25% में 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 लगना है तो सर वह मेरे पास आता है आपका 1038 400 प पर्चेस में डिसेंबर में कर रहा हूंगा तो वह कर रहा हूंगा 4.49619154 मिलियन की सर यह में पास आगया पर्चेस के सर मैंने पर्चेस इतनी कर नहीं है सर पैसो का मैं क्या करता हूं सर 40% same month और 60% in next month बेटा मतलब 3707692 का जो 40% है इसका जो 40% है सर वह मैं अभी पे कर दूँगा और सर 60% जाके मैं next महीने पे करूँगा यहां प्रओंगा एसे तरह मैं इसका ही करूँगा 40% में यहाँ पे कर दूँगा 60% जाके मैं December में पे कर रहा हूंगा और सर आपका जो यहां पर आएगा 40% मैं इसी महीने पे कर दूँगा बाकि सर शिक्स्टी परसें नेक्स में बना सब्सक्राइब वाली सब्सक्राइब कितना आ गया सब्सक्राइब कोई 148307 एक तो सर मैं यह पेमिंट कर रहा हूं बाकि सर जो पिछले सप्टेम्बर में सब्सक्राइब की थी 3.2 कि मुझे बाइब कर रहा हूंगा सर यह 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 पे गिविन था कि सप्टेम्बर ने बेटा मैं 3.2 पर्चेजिस की भी दी तो सिक्स्टी पर्शेंट कितना होता जो सर मैं आज जाके पे करूंगा सर वह बनता है कोई 192 0000 और सर यह आपका 370692 को जो सर 60% है वह आपका बनता है 2 224615 और सर इसी में नवेंबर की जो सर पर्चेजिस का 40% में नवेंबर में पे करना हूं तो उसका 40% बनता है 1403 0000 सर इसी इतना सर डिसेंबर में 3507 692 को 60% बनता है आपका सर 2104 2104 615 और सर इसी महिने की जो 4491654 जो है आपका 40% में इसी महिने पे कर दूंगा जो है बनता है 1798462 तोटल जो सर पेमेंट बन रही है सर मैं कर रहा हूं कोई 3403077 की सर ऑक्टूबर में कोई 3627692 की करना सर नवेंबर में और सर 3903077 डिसेंबर में सर इसाइ सब को मैं एड़ आप कर रहूं तो सर मेरे पास जो पेमेंट बनती है 846 की तो सर पेमेंट करना मैं या पर आजाओ सर कैश रिसीवट आपके आ गई पेमेंट टू सप्लायर कितनी है बेटा टैन नाइन डबल त्री एट फोर सिक्स सर मेरे आगए पेमेंट तो सप्लायर बागी सर एक और पेमेंट है सर मेरे एडमेंट वाला जो सर यहां पे पोइंट था कि सर आपका ज्यार करेंट लिए बेटेशि आपके डमेंट चार्मेंट पेमेंट पुंअपरियोग द्र पार कॉर्टर होता है तो 10 million की payment मैंने इसकी करी यह तो सा negative आ गया cash कहां यह कोई 29 million की हो रही है 10 और 10 20.9 million 14 तब मेरे पाद जोसे cash बचता है सर वो बचता है कोई 6548129 का फिर क्या है सर मेरे पास एक given था कि मैं पाद कोई cash and bank का balance पढ़ा हुआ है कितना 5.5 million opening में पाद cash and bank पढ़ा हुआ है opening so sir मैं पाद cash and bank as at 1 October 2015 पंदरा आसर वो है कोई 5.5 million का इसाफ सर मेरे पास जो closing में इसर वो cash का overdraft खड़ा हो जाएगा 1048129 का दूसरी आपके पास आ जाएगा cash and bank as at 31 December 2015 पंदरा ओवरड्राफ्ट सरी यह था आपका cash flow statement I hope it आपके समझ में आ गया हो अगर फिर भी समझ ना आया हो तो आप मुझसे call करके पूछ ले ना अपना ख्याल लखें अल्लाहाफस आप ले मांदर्ट स्थाल मांदराक्ष झाता धिसरानी आफेल ना तो उएवा आपके पुो आपके गास नापके लिए रह नाफनी समझ मांदर्टस झाता है कि दूसरा स्चाहश को जूसरा टोसरा है